बहुत बड़ा नहीं है, बहुत छोटा सा टॉपिक है symbolic interaction ठीक है, ले जा बेटा फ़ोन। तो symbolic interaction अभी जैसे हम ने पहले भी गॉफमैन वाला भी टॉपिक पढ़ा तो उसमें भी किसके बारे में बताया गया था? ब्लूमर के बारे में बताया गया था, मीड के बारे में बताया गया था। अब ये बात मुझे आप लोग बताओगे कि कौन किसका शिष्य है? जैसे गॉफमैन तो इन दोनों का हो गया, लेकिन Herbert ब्लूमर शिष्य है या फिर मीड?
डाउनलोड ब्राउज़र ओपन हो गया था
कल का कुछ याद है? मीड के शिष्य ब्लूमर है या ब्लूमर के मीड? बता पाओगे? कुछ याद है कल का?
मैम कल क्लास नहीं ले पाई।
अरे वो तो बोलो ही ना जिसने कल क्लास नहीं ली थी।
मुझे भी नहीं है।
अच्छा आपको भी याद नहीं है।
मैम एक बार क्वेश्चन दोबारा रिपीट करना।
मेघा, हम पूछ रहे हैं कि मीड ब्लूमर के शिष्य हैं या या फिर ब्लूमर मीड के शिष्य हैं?
मैम मीड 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 ब्लूमर है शिष्य।
राइट, ठीक है। मीड के शिष्य ब्लूमर और ब्लूमर के शिष्य गॉफमैन। कल कल ये चीज़ बताई गई थी, ठीक है। तो Herbert ब्लूमर का symbolic interaction हम यहाँ पर इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। तो पता है क्या, ये ब्लूमर का बर्थ हुआ था सात मार्च 1900 में यूएस में, ठीक है। और इनकी मृत्यु हुई थी तेरह अप्रैल उन्नीस सौ सतासी यूएस में ही। बाकी सात मार्च या तेरह, हाँ बोलो।
मैम मैं कह रही हूँ मैं भी हूँ क्लास में आ गई।
हम्म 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 देख लिया मैंने। मैं बता रही हूँ कि ब्लूमर का बर्थ सन 1900 में हुआ था यूएस में, ठीक है। और ब्लूमर की जो डेथ है वो हुई थी उन्नीस सौ सतासी में यूएस में ही। ये प्रभावित थे मीड से, पार्सन्स से, कुले से, जॉर्ज सिमेल से, ठीक है। जो ब्लूमर है वो प्रभावित हुए मीड से, पार्सन्स, कुले और जॉर्ज सिमेल से। इनकी एजुकेशन यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो से हुई। अब symbolic interaction के बारे में ब्लूमर क्या बताते हैं? ब्लूमर कहते हैं कि यह पद मुझे थोड़ा बहुत फुअड़ और गवारू लगा।
इसका प्रयोग मैंने सबसे पहले मैन एंड सोसाइटी के लिए लिखे गए एक लेख में किया था। मैन एंड सोसाइटी के लिए लिखे गए एक लेख में ब्लूमर ने सबसे पहले इस शब्द का उपयोग किया था। ठीक, यह संयोग की बात है कि लोगों को यह पसंद आ गया और यह पद चल निकला कि जैसे किसी ने ऐवें ही बैठे बैठे कुछ लिख दिया हो और वहाँ बैठे, आसपास बैठे या उसको पढ़ने वाले लोगों को वो बहुत ज़्यादा चीज़ पसंद आ गई। तो ये ब्लूमर कह रहे हैं कि मैंने तो ऐवें ही लिख दिया था और मुझे नहीं पता था कि इस शब्द को इतना पसंद किया जाएगा या फिर ये इतनी प्रसिद्धि पालेगा। ठीक है, मेघा माइक ऑफ कर लो।
Okay ma'am okay ma'am okay ma'am.
अब आता है वास्तव में इस पद का प्रयोग भी एक कहानी है। मैन एंड सोसाइटी पुस्तक का संपादन इमर्सन शुमिट कर रहे थे। इसमें ब्लूमर को भी एक लेख लिखने के लिए आमंत्रण दिया गया था, आमंत्रित किया गया। मैन एंड सोसाइटी एक बुक है जिसका संपादन कौन कर रहा था? इमर्सन और शुमिट कर रहे थे। इसमें ब्लूमर को कहा गया कि आप भी अपना इसमें एक लेख लिख दीजिए। तो इस पुस्तक के लेख लेखक यह जानना चाहते थे कि समाज विज्ञानों में किस तरह की अध्ययन सामग्री मिलती है और इन विज्ञानों की अध्ययन विधि क्या है। ब्लूमर से कहा गया कि वे सामाजिक मनोविज्ञान की अध्ययन सामग्री व विधि पर अपने सर्वेक्षण दें। इस लेख को लिखने के दौरान ब्लूमर को लगा कि सामाजिक मनोविज्ञान समाज विज्ञानों वैज्ञानिकों से मनुष्य की प्रकृति के अध्ययन में भिन्न है। और कहते हैं कि ब्लूमर ने अपनी व्याख्या में कहा कि सामाजिक मनोविज्ञान की बड़ी, बहुत बड़ी रुचि के सामाजिक विकास को समझने में है। सामाजिक मनोविज्ञान तथ्यात्मक रूप से यह जानना चाहता है कि एक व्यक्ति किस तरह सामाजिक व्यक्ति की तरह विकसित होता है। तो जो सामाजिक विज्ञान मनोविज्ञान है वो यह जानना चाहता है कि ये व्यक्ति का विकास जो है वो सामाजिक तौर पर कैसे होता है। कि बहुत सारी इच्छाएँ होती हैं, बहुत सारे ऐसे काम होते हैं जो आपकी इच्छाओं के अनुसार नहीं होते। अगर आप अपनी इच्छा के अनुसार कहीं चले जाते हैं, कहीं घूमने जाते हैं या फिर अपनी किसी प्रॉब्लम को लेकर ही कहीं चले जाते हैं और आप घर में इन्फॉर्म नहीं करते या घर में बता कर निकल जाते हैं, फिर भी आपको ये चीज़ सुनने को मिलती है कि आप पूछ कर नहीं गए थे।
तो इस तरह के बहुत सारे बाउंडेशंस होते हैं तो इन बाउंडेशंस को एक सामाजिकता के तौर पर देखा जाता है और व्यक्ति इन चीज़ों को किस प्रकार से हैंडल करता है और वो किस प्रकार से एक सामाजिक प्राणी बनता है। तो इस बारे में कहा ब्लूमर ने। एक सेकेंड रुको। अब हम कुछ चीज़ों को जानते हैं प्रतीकों द्वारा। जो प्रतीक होते हैं हमारे आसपास तो उनके द्वारा किस प्रकार से अंतःक्रियाएँ होती हैं। मेन फोकस इस चीज़ पर है ब्लूमर का कि और इसीलिए इसको symbolic इंटरेक्शन कहा गया कि प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद, कि हम प्रतीकों के अकॉर्डिंग किस प्रकार से अंतःक्रिया करते हैं। जैसे सामाजिक बनने वाली बात आई तो प्रतीक होते हैं, उन प्रतीकों द्वारा हम कैसे चीज़ों को समझते हैं कि कुछ चीज़ें होती हैं हमारे आसपास, जैसे क्लास में होते तो बहुत बहुत मज़ा आता है इस टॉपिक को पढ़ने में, इतना मज़ा आता है ना बच्चों को, सच्ची में कभी भूल भी नहीं पाते। जैसे कई, अब तुम लोग वहाँ बैठे बैठे हंसोगे कि कई तरीके होते हैं आँख मारने के। कभी कभी आपने किसी के साइड को आँख मारी है?
आँख।
हम्म। एक तो होता है पलक झपकना, एक होता है एक आँख को झपकना। उस आँख को, एक आँख को झपकने को बोलते हैं आँख मारना। क्या आपने कभी किसी को आँख मारते हुए देखा है? अरे बोलो।
मैंने मारी भी है देखा भी है।
मैम हँसते हँसते एक आंटी है मैम वो मार देती है। मैम आँख मारना तो सभी सभी करते हैं।
अच्छा, आप आपने आपने मारी है किसी की साइड को?
नहीं मैम मम्मी मार देगी इतने अच्छे से जानते मुझे।
ऐसे
अच्छा भाई, हम तो कर लेते हैं, हम तो हम तो कर लेते हैं कभी कभी।
वहाँ भी डांटो ना करेंगे तो। हाँ मैम मस्ती मज़ाक में फ्रेंड्स की तरफ़ मारी है कभी कभी।
ऐसे
हाँ, वही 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 चीज़ मैं कहना चाह रही हूँ कि आँख मारने का एक, बेटे आप लोग चुप रहो, कि एक तरीका नहीं होता, सिर्फ एक तरीका, मतलब एक एक सेंस नहीं होती।
ऐसे मम्मा मम्मा ऐसे पूछ रही हैं।
आँख मारने की बहुत सारी सेंस होती हैं और उन सेंस को आप उस सिचुएशन के अकॉर्डिंग समझ जाते हैं सामने वाले, कि अगर आप किसी को पागल बना रहे हो या किसी के साथ मजाक कर रहे हो और उसमें शामिल आपके साथ और भी लोग हैं, तो आप उनकी साइड को एक बार अपनी आँख जो है वो झपका देते हैं, ठीक है। तो बाकी सब सम, बाकी सब समझ जाते हैं कि हमें इसका एक जने का जो है वो उल्लू बनाना है, ठीक है।
इस चीज़ से, इस बात से, इस सिंबल से, इस प्रतीक से सब लोग अवगत हैं। ओवरऑल हमारे आसपास हमने जितने भी लोगों को देखा है वो सभी इस चीज़ से अवगत हैं। लेकिन अगर रास्ते में जाते हुए कोई राहगीर या फिर कोई ट्रक वाला किसी के साइड को एक आँख इस तरह से झपका कर चला जाए तो उसे रिप्लाई क्या मिलेगा? तुरंत से एक सेंस निकल कर आएगी, कितना बदतमीज़ है, इसे क्या मिला, ऐसे करके। ठीक है, तो ये एक दूसरी सेंस थी। आँख वही थी, आँख मारी गई, लेकिन सिचुएशन के अकॉर्डिंग जो उसकी जबकि तो उससे पता चलता है, वो एक प्रतीक होता है कि वो एक बदतमीज़ी वाला प्रतीक था और वहाँ एक मजाक वाला प्रतीक था। और जैसे बाबा रामदेव हैं, भाई उनकी एक आँख जो है वो चपकती रहती है हर टाइम, तो उनके उनके साथ ये एक प्रॉब्लम है।
Yes ma'am.
ठीक है, और जैसे आपने बताया एक आंटी की है, उनकी रहती है, तो किसी किसी को आदत भी इस तरह की बन जाती है, लेकिन आदत बनना जो है वो प्रतीक में नहीं आएगी। ठीक है, जो मैंने दोनों चीज़ बताई ये प्रतीक में आएँगी, क्योंकि इसको सब जानते हैं। ठीक है,
Okay ma'am.
इसकी सेंस को सब समझते हैं। फिर आते हैं अब ब्लूमर ने कौन-कौन से उदाहरण दिए अपने प्रतीकों को इनको समझाने के लिए। ठीक है, आते हैं अपनी बात पे। इस तरह के अध्ययन ने प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद को जन्म दिया कि उन्हें एक पेपर लिखने के लिए कुछ लिखना था, सोचना था, तो इस तरह उनके प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद का जन्म हुआ। ब्लूमर ने एक नवजात शिशु के विकास को क्रमिक रूप से देखा। देखो जैसे यहाँ पे शिशु की बात आई है, मैं और सारे प्रतीक बता दूं तुम्हें। बिल्ली अगर तुम्हारा रास्ता काट जाए तो अशुभ होगा, ठीक है।
अपशगुन माना
आ, कहीं पर आप शादी के लिए जा रहे हैं, कोई सफ़ेद साड़ी पहनकर निकल जाए तो अशुभ माना जाता है।
तो भी अपशगुन अपशगुन माना जाता
कोई अर्थी कोई अर्थी लेकर निकल जाए तो भी अशुभ माना जाता है, ठीक है।
जी।
जब शादी होती है तो लाल जोड़े को शुभ माना जाता है। हम्म कुछ कुछ कास्ट, कुछ धर्म ऐसे हैं किसी में काले रंग को शुभ माना जाता है, जबकि हिंदुओं में क्या है, काले कलर को या नीले कलर को एक साल तक पहना भी नहीं जाता, उसे इतना अशुभ माना जाता है, ठीक है। तो ये प्रतीक है अशुभता के और शुभता के, ठीक है। तो इसी तरह से अब आते हैं ब्लूमर की बात पे। ब्लूमर क्या कहता है, क्रमिक रूप से देखा जाए तो इससे वे इस निष्कर्ष पर पहुँचते हैं कि शिशु का समाज के साथ जो भी संबंध है वह प्रतीकों के द्वारा होता है, ठीक है। जब माता पिता को शिशु का समाज के साथ जो भी संबंध है वह प्रतीकों के द्वारा है। जब माता पिता को माता पिता को शिशु मुस्कुराते हुए देखता है, माता और पिता को शिशु जो है मुस्कुराते हुए देखता है तो वो क्या करता है? मुस्कुराता है। या बच्चे को मुस्कुराते हुए देखकर माता पिता भी मुस्कुराने लगते हैं। कि कहते हैं ना कि छोटा बच्चा खिलौना आ गया घर में, तो बच्चे का रोना, बच्चे का खिलखिलाना, खिलौने खे से खेलना, झुंझुना बजाना आदि ये सब जो है वो प्रतीक है कि आप झुंझुना जिधर की साइड को बजाओगे बच्चा उधर की साइड को देखने लगेगा। तो बच्चे के लिए वो झुंझुना जो है वो एक प्रतीक बन जाता है। फिर जिसके माध्यम से नवजात शिशु समाज को समझता है और समाज जो समाज शिशु को। ब्लूमर कहता है कि नवजात शिशु और उसके बाद वयस्क का संपूर्ण विकास प्रतीकों के माध्यम से ही होता है। किसी संप्रदाय या राष्ट्र का झंडा, राष्ट्रगीत या इष्ट देव की आरती, भली भांति के त्योहार जैसे बैसाखी, दिवाली, होली सभी प्रसन्नता या किसी न किसी दुख के प्रतीक हैं। नवजात शिशु में प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद की क्रिया की भूमिका बहुत निर्णायक है। यहाँ पर जो की लिखा है वो गलत है, की पे यहाँ पर ये छोटी ई की नहीं बल्कि बड़ी ई की मात्रा चढ़ेगी। क्रिया की भूमिका बहुत निर्णायक है। ब्लूमर कहते हैं कि नवजात शिशु की बाल्यावस्था और वयस्क अवस्था में पहुँचने का मुद्दा मौलिक रूप से ऐसे संगठित व्यवहार को प्रस्तुत करता है जिसमें बच्चा नए लक्ष्यों और अभिप्रेरण को प्राप्त कर सके। बच्चे की मूल प्रवृत्ति महत्वपूर्ण है, लेकिन बच्चे के विकास में इसकी निर्णायक भूमिका नहीं है। बच्चे की मूल प्रकृति बस यहीं तक सीमित है कि उसमें लचीलापन है। सामाजिक मनोवैज्ञानिक यह मानते हैं कि बच्चे का विकास प्रतीकात्मक अंतःक्रिया के द्वारा ही होता है। अभी बहुत सारे प्रतीक और हैं, जैसे राष्ट्रीय ये हमारा झंडा है कि अगर किसी के पास झंडा बाहर भी विदेश में कहीं दिख जाएगा तो या तो उससे भारतीय प्रेमी कहा जाएगा या फिर वो एक भारतीय ही होगा। ठीक है। दूसरा, जैसे मेट्रो है, मेट्रो का एक चिन्ह है कि गोला होता है, उसमें दो लाइनें होती हैं और उन दो लाइनों में एक तिरछा सा कट होता है। इस तरह से वो उसका लोगो होता है। रोडवेज़ बसेस तुम्हारे सामने जाती हैं। यूपी की रोडवेज़ बस का राउंड में इधर को शेप है और राउंड में इधर को। अगर आज तक आपने नहीं देखा है तो देख लेना, जब रोड पे बसें जाती हैं तो प्राइवेट और जो गवर्नमेंट बसेस होती हैं उनकी सबसे बड़ी पहचान जो है वो लोगो होता है। उत्तर प्रदेश परिवहन तो जो प्राइवेट बसेस होती हैं उन पर भी लिखा होता है, आजकल सेम टू सेम पेंट भी रखने लगे हैं रेड और येलो, लेकिन जो रोडवेज़ बसेस होती हैं उन पे उनका लोगो होता है। ठीक है, तो उससे हमें पहचान करनी होती है कि ये बस रोडवेज़ है या फिर प्राइवेट। इसी तरह से राजस्थान परिवहन का अलग तरह का लोगो होता है और जितने भी स्टेट्स हैं हमारे, हरियाणा परिवहन की भी यहाँ पर बसें दिखाई दे जाती हैं हमें, और इसकी और भी कई सारे स्टेट्स हैं जिनकी रोडवेजेस हमें यहाँ पर हमें हमारे आसपास निकलती हुई दिखाई दी जाती हैं, लेकिन उन पे लोगो बने होते हैं अलग-अलग स्टेट्स के और अलग-अलग स्टेट्स के परिवहन के। ठीक है, तो उनसे पहचान होती है कि ये कहाँ की चीज़ है। तो उन पहचान चिन्हों को ही प्रतीक कहा जाता है। प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद की उत्पत्ति यहीं से होती है। नेक्स्ट चलते हैं। ब्लूमर ने प्रतीक को पहले तो एक पद की तरह ही काम में लिया, इसको एक पद समझा, बाद में चलकर इसे एक सिद्धांत का रूप दे दिया। भाई जब जो चीज़ इतनी प्रचलित हो गई और इतनी मान्य हो गई सोसाइटी में, तो वो एक पद कैसे रह सकती है, वो एक सिद्धांत का रूप उसे दिया गया। वे बहुत थोड़े यानी कुछ वाक्यों में प्रतीक को इस प्रकार परिभाषित करते हैं। फिर से आते हैं, प्रतीक एक ऐसा साधन है जिसके द्वारा नवजात शिशु अपना जीवन शुरू करता है। ठीक है, बिल्कुल सिंपल भाषा, सादी सी। प्रतीक एक ऐसा साधन है जिसके द्वारा नवजात शिशु अपना जीवन शुरू करता है। प्रतीक केवल नवजात शिशु के लिए ही उपयोगी हो ऐसा नहीं है। मनुष्य की संपूर्ण अंतःक्रियाओं में प्रतीकों की विशेष भूमिका है। प्रतीक के दृष्टांत हमारे चारों ओर बहुलता से बिखरे हुए हैं। अभी जितने भी मैंने बताए वो सारे इनके दृष्टांत ही हैं। वह एक शक्तिशाली प्रतीक है। आधुनिक फ्रांसीसी समाजशास्त्री बोर्दियू का कथन है कि किसी भी समाज में भाषा एक ताकतवर प्रतीक है। जो हम बोलते हैं वो भी एक भाषा, भाषा जो है वो एक प्रतीक है। व्यक्ति जितनी अधिक भाषाएँ जानता है, यानी जितना अधिक बहुभाषी होता है, उतना ही उसकी अंतःक्रिया सफल होती है। भाई उतने ही लोगों से वो इंटरेक्शन कर पाएगा। चित्र भी प्रतीक है।
ठीक है, कि कहीं सात्विक बना होगा, सतिया बना होगा तो वो भी एक प्रतीक है, कि कहीं तीन सौ छियासी लिखा होगा तो वो भी एक प्रतीक है। जो काम घंटों के भाषण नहीं करते, एक चित्र कर देता है। चित्रों की लाखों जुबान होती हैं। एक सामान्य कार्टून समाज में हलचल पैदा कर देता है। नृत्य कला भी एक प्रतीक है। इसके हाव भाव द्वारा मनुष्य के मनोभावों को अभिव्यक्ति मिलती है। वेशभूषा भी एक प्रतीक है। जब किसी प्रांत के व्यक्ति को हम विशिष्ट वेशभूषा में देखते हैं, प्रांत की तो छोड़ो, जाति बिरादरी की बात आ रही है, चलो आगे आ रही है तो तो हमें उसकी जाति बिरादरी तक का पता लग जाता है। दुल्हा और दुल्हन की पोशाक होती है। हर समाज में दुख या शोक की अभिव्यक्ति की भी विशेष पोशाक होती है। महिला को काली साड़ी या सफ़ेद साड़ी पहने देखकर हम समझ जाते हैं कि परिवार में कोई दुखांतित घटना घटी है। इसी तरह का अर्थ मुंडाए सिर को देखकर लगाया जाता है। कहना चाहिए कि समाज की संपूर्ण अंतःक्रियाएँ प्रतीकों द्वारा ही चलती है कि जब बड़ा बेटा अपने पिता को, अपनी माता को या फिर घर के किसी सदस्य को बड़ा हो या फिर जो भी मुखाग्नि देता है तो उस बंदे के को मुखाग्नि के बाद फिर अपने बाल उतरवाने पड़ते हैं, अपना मुंडन करवाना पड़ता है, उसे गंजा होना पड़ता है, ठीक है। तो ये एक तरह का प्रतीक है, ठीक है। जैसे कोई बुरखे में जा रही है तो हमें पता चल जाएगा ये मोमडन है, साड़ी में जा रही है तो हम कहेंगे कि हिंदू है, और अगर और तरह की कोई पोशाक पहनी होगी तो फिर उससे भी अंदाज़ा लगा लिया जाता है। अब ब्लूमर ने प्रतीक की जो व्यवस्था दी है, व्याख्या दी है, उसके आधार पर निम्न तथ्य स्पष्ट हो जाते हैं। तीन प्रकार के जो तथ्य हैं वो स्पष्ट होते हैं। कौन-कौन से? अंतःक्रियाओं में एक या अधिक प्रतीकों को काम में लिया जाता है कि अंतःक्रिया जो होगी उसमें कोई ज़रूरी नहीं है कि एक ही प्रतीक है। जैसे इसमें बताया नहीं है कि जैसे बच्चे को भूख लगती है तो हम उसे क्या सोचते हैं कि वो भूखा होगा और उसे हम दूध पिला देते हैं। उस वो खेलता रहता है, खेलता रहता है, लेकिन वो जब फिर से रोता है तो फिर हमें पता चलता है कि अच्छा अब भूखा हो गया, उसे हमें दूध पिलाना है, तो वो एक प्रतीक बन जाता है। फिर प्रतीक ऐसे होने चाहिए जिनके अर्थ को अंतःक्रियाएं करने वाले लोग समझते हों, कि ऐसा नहीं कि कि मेरा और तुम्हारा बस एक साइन बना है कि हमने <coughs> आ, कुछ अपने आपसी जो है वो साइन बना रखे हैं कि ये होगा तो ये होगा कि मुझे तुझसे बात करनी है तो हम मुझे हाय भेजना है या फिर हेलो भेजना है तो समझ जाना कि मैं लाइन पे हूँ। तो इस तरह का कुछ नहीं है, बल्कि जो सार्वजनिक सिंबल्स होते हैं, जो वर्ल्ड वाइज या फिर पूरे भारत में लागू होते हैं, जिन्हें पूरे भारतीय लोग जानते हैं, वही चीज़ें सिंबल्स कहलाती हैं। जैसे सबसे बड़ा उदाहरण ये बच्चे रोने वाला भी है और मैंने जो बताया वो आँख मारने वाला भी है, ठीक है, उसे ऑल ओवर सभी लोग समझते हैं, ठीक है। और नंबर तीन, मनुष्य के विकास में प्रतीक और समझ प्रमुख पद है। बिल्ली का रास्ता काट जाना उसे भी सब लोग जानते हैं। तो इस तरह से जो हमारा प्रतीक है वो सबको समझ आता हो। तो ये तीन पार्ट्स में इसको डिवाइड किया गया, तीन तरीके से इसकी व्याख्या की गई। अब कहते हैं इस विशाल जो ये है ना symbolic interactionism, ये भी एक सूक्ष्म सिद्धांत है। इस विशाल समाज को स्वयं स्वयं के माध्यम से समझने का प्रयास व्यक्ति करता है। इस तरह की समझ में प्रतीकों की भूमिका निर्णायक होती है। प्रतीक अंतःक्रियावादी अन्य समाजशास्त्री सिद्धांतवेत्ता से एकदम भिन्न होते हैं। यह है प्रकार्यवादी यह मानकर चलते हैं कि सामाजिक व्यवस्था अपने आप को बनाए रखने के लिए व्यक्तियों की अंतःक्रियाओं को पहले से ही अग्रिम रूप में निर्धारित कर लेती है। दुर्खीम कहते हैं कि सामाजिक तथ्य का दबाव व्यक्ति के व्यवहार और व्यवहार को निर्धारित करता है। फिर मार्क्स कहता है कि उत्पादन उत्पादन पद्धतियाँ ही व्यक्ति के वर्ग को निश्चित करती हैं। प्रतीकात्मक अंतःक्रियावादी इस प्रकार के किसी विश्लेषण को स्वीकार नहीं करते। यद्यपि ये अंतःक्रियावादी समाज द्वारा प्रदत्त भूमिकाओं के प्रभाव को वो स्वीकार करते हैं, पर इनका उनसे कोई सरोकार नहीं होता। अंतःक्रियावादी तो पूर्णतः व्यक्ति के व्यवहारों की व्याख्या करते हैं। उनका कहना है कि व्यक्ति तो अपनी अंतःक्रियाओं में सब कुछ करेगा जिसे उसके स्वयं, उसके सेल्फ, उसने खुद ने निश्चित किया है। ठीक है, ये कहा है ब्लूमर ने। सबसे पहले पेज पे आ जाते हैं और वहाँ से एक समरी लेकर चलते हैं। ब्लूमर का जन्म सन 1900 में यूएस में हुआ, उनकी मृत्यु उन्नीस सौ सतासी में हुई।
ब्लूमर, मीड, पार्सन्स, कुले और जॉर्ज सिमेल से प्रभावित हुए। उनकी शिक्षा द यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो से हुई। ब्लूमर कहते हैं कि ये वर्ड तो मैंने ऐसे ही उपयोग कर लिया था मैन एंड सोसाइटी पुस्तक में एक लेख लिखने के लिए, लेकिन मुझे नहीं पता था कि यह यह शब्द इतना चल जाएगा और लोगों को यह पसंद आएगा। फिर कहते हैं कि प्रतीकों के बारे में उन्होंने बताया। ये बुक किसकी थी? Man and society book Emerson Schmidt की थी और इसमें ब्लूमर ने भी एक लेख लिखा था, किसके ऊपर? symbolic interaction के ऊपर। और फिर symbolic interactions के बारे इंटरेक्शन के बारे में उन्होंने बताया कि किस प्रकार से एक नवजात शिशु अपनी बाल्यावस्था से लेकर वयस्क होने तक अनेक तरह के प्रतीकों के आधार पर अपनी जीवनचर्या जीता है या फिर समाज को जानना, जानता है। उसके खिलौने, उसका रोने पर दूध मांगना, उसका झुनझुना, उसका खिलखिलाना, उसका हंसना, उसके माता पिता को उसको देखकर हंसना या फिर उसका माता पिता को देखकर हंसना, ये सभी तरीके जो है वो प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद ही हैं। बिल्ली का रास्ता काट जाना, किसी के काले कपड़े पहनकर बाहर निकलना या फिर बुर्का पहनकर निकलना, वो भी प्रतीक है कि हाँ वो ड्रेस जो है वो ड्रेस कोड जो है वो मोमडन्स का है। सफ़ेद वाइट कोट पैंट पहनकर निकलना, उस पर ब्लैक टाई लगा लेना वो और ब्लैक कोट पहन लेना, वो एक वकील की पोशाक है, तो वो भी एक सिंबल है। एक डॉक्टर की है कि वाइट कोट पहनना, ऊपर से डॉक्टर का कोट बिल्कुल अलग से दिखाई दे जाता है, वकील का अलग होता है, नर्सिस की ड्रेस अलग होती है। तो इस तरह से हमारी जो वेशभूषा होती है वो भी एक प्रतीक होता है। ठीक, फिर चलता है कि शिशु जिस जिस तरीके से अपना जीवन जीता है। फिर और बहुत सारे इन्होंने प्रतीक बताए कौन कौन से व्यक्ति की जितनी भी भाषाएँ हैं वो प्रतीक हैं, उसकी क्रियाएँ प्रतीक हैं, जो चित्र हैं वो प्रतीक हैं, उसके काम काम करना, उसका काम करने का तरीका या फिर उसकी कलाएँ, नृत्य करना, वो भी एक तरह के जो है वो प्रतीक ही है। दूल्हा दुल्हन की जो ड्रेस है वो एक प्रतीक है। विवाह के दौरान होने वाले मंत्रोच्चारण भी हिंदू विवाह का एक प्रतीक है। हमारा राष्ट्रीय झंडा हमारा प्रतीक है। या फिर कोई भी संस्था या संस्थान नया होता है, डेवलप होता है या फिर।
व्यवस्थित होता है या फिर कोई नई ब्रांच शुरू होती है तो उसको भी एक लोगो तैयार कराना होता है अपना। तो वो उस ब्रांच का एक प्रतीक कहलाता है। हर डिपार्टमेंट की अपनी एक मोहर होती है तो वो मोहर जो है वो उस डिपार्टमेंट का एक प्रतीक होती है। ठीक, ये सारी चीज़ें ब्लूमर द्वारा समझाई गई, बताई गई। फिर इन्हें इसकी व्याख्या को, इसकी डेफिनेशन बहुत अच्छी दी गई कि प्रतीक एक ऐसा साधन है जिसके द्वारा नवजात शिशु अपना जीवन शुरू करता है। फिर इसके तीन आधार बताए गए कि अंतःक्रियाओं में एक एक या एक से अधिक बच्चों को बच्चों को काम में लिया जाता है। एक या उससे अधिक प्रतीकों को, सॉरी, प्रतीकों को ऐसे होने चाहिए जिनके अर्थ को अंतःक्रियाएँ करने वाले लोग समझते हों कि जो प्रतीक है वो ऑल ओवर एक ही जैसा होना चाहिए कि सब लोग उसको जाने। मनुष्य के विकास में प्रतीक और समझ प्रमुख पद है कि जो भी हमारे प्रतीक हैं वो ऑल ओवर एक होने चाहिए और उन्हें समझने वाले भी उनकी जो समझ है उनकी प्रतीकों के अकॉर्डिंग ही होनी चाहिए। बस आज का यही टॉपिक था, इतना ही था symbolic interaction by bloomer. कल करेंगे हम symbolic interaction by Mead, ठीक है। कल क्लास इसी टाइम होगी बारह बज के पाँच मिनट पे, ठीक है। कोई बोलेगा क्लास ऑफ कर दूं?
Okay ma'am. Okay ma'am ठीक है।
ठीक है,
Okay ma'am.
Okay bye bye,
Bye bye ma'am.
welcome सभी को, बाय बाय। स्वस्थ रहें, अपना खाते पीते रहें, घर में रहें। Okay bye bye.